बाक्मुत में भायंकर तबाही के बीच पुतिन ने फादर ओफ ओल बॉम का इस्तेमाल किया है। जी हाँ, ये वही बम है जिससे मारियो पोल में तबाही मची थी। फिर नवंबर में खेरसौन हारने के बाद पुतिन ने डुनेस्क में इस बम का प्रहार करके युक्रेन के सैनिकों को सजा दी थी। अब बाक्मुत में दम घोट कर मौत देने वाले इस वाक्यूम बॉम का धमाका हुआ है। जाहिर हो गया है कि बाक्मुत विजय के लिए पुतिन की सेना कितनी बेताब है और किस हद तक जा सकती है। बेहत खातक बम है। दुनिया में इस बम के इस्तिमाल पर पाबंदी है। लेकिन जब जब पोतिन के दिमाग में घुस्से और वोखलाहट का तूफा है। युक्रेन इस बम के प्रहार से चलनी चलनी हुआ है। एक बार तिर रूस पर इस बम के इस्तिमाल का आरोप लगा है। इलाका है पाकपर्ट। हवा सोखने वाला बम तड़पा कर घोटता है दम। हवा को जलाने और इंसान को तड़पाने वाले इस बम का नाम है थर्मोबेरिक बम। इसे वाक्यूम बम, एरोसोल बम या फ्यूल एर बम भी कहा जाता है। थर्मोबेरिक बम के लिए किसी बम बर जेट की जरूरत नहीं। इसे ती ओएस वन रॉकेट लॉंचर के जरिये लॉंच किया जा सकता है। दिखने में ये किसी रॉकेट की तरह ही दिखता है। पुतिन की सेना ने इस बम का इस्तिमाल कई बार किया। खासकर जहां तमाम कोशिशों के बावजूद यूग्रेन की फौज पीछे नहीं हटी। वहां रूस ने महाविनाश वाले इस बंग का इस्तिमाल किया है। पाखमुत से पहले डॉनस्क में ही इस बंग का प्रहार हुआ था। पारियोपुल के स्टील प्लांट में जब लंबे समय तक रूस की सेना को काम्याभी नहीं मिली तब ही धर्मोबेरिक बमों का धमा का हुआ था। पाखमुत में रूस की सेना ने फाइनल असॉल्ट कर दिया है। सॉलेडर का प्रशाजन रूस के हाथों में गया। टीपी आर के आक्टिंग हेट सॉलेडर सभालेंगे। सॉलेडर पर रूस का पूरी तरह से कब सा। पाखमुत में आप युक्रेन की सेना का कम्यूनिकेशन भी ठीक से नहीं हो पा रहा है। कई रोड और रेल नेट्वर्क पर भी रूस का कबसा हो चुका है। युक्रेन के सेनिको के लिए पाखमुत की तरफ आगे पढ़ना मुश्किल हो रहा है। युक्रेन की सेना सिर्फ आर्टिलरी से रूस के सेनिकों के ठेकाने पर हमला कर रही है। फिल्हाल बाकमत की तीन जगों पर रूस कभी भी कब्जा जमा सकता है दो इलाकों में रूस 90 फीसिदी काम्याबी आसल कर चुका है रिपोर्ट के मताबिक बाकमत के कुछ इलाकों से युकरेन की सेना लोटने भी लगी है युकरेनी कमांडर्स ने जेलंस्की के साथ मीटिंग की है और कुछ इलाकों को छोड़ने पर सेहमती बनी है अलगी युकरेन लगतार माकमत में बलत वार के दावे कर रहा है और वीडियो जारी कर रहा है वीडियो पे देखिए पाखमत के बाहरी लागों में बीम-21 ग्रैट मल्टी रॉकेट लॉंचर्स की तैनाती रॉशन थेकारों पर लगातार रॉकेट से हमले किये जा रहे है बरफीली जमीन और कडाकी की धन में युक्रेन की सेना रॉशन पोस का सामना कर रही है अचार सिर्फ खाने के लिए ही नहीं है, कमाने के लिए भी है ये अचार के बिजनस करके महीने के 5 लाग कमा रहे है आपको भी ये करना है, तो Freedom Map को अभी डाउनलोड कीजिए कर दो